कैसे हो मेरे Chelsea के चाहने वाला तो Chelsea fans आप मेरी एक बात सुनिये ध्यान से बहुत सारे रैवल fans आपको बोलेंगे कि Chelsea fans इतना क्या खुश हो रहे हो सिर्फ Europa League में ही तो qualify कर पाऊगे जाद से जादा तुमारे club का कोई level नहीं है और इतना क्या खुश हो रहे हो Europa League में जा रहे हो क्या खुश हो रहे हो तो आप उन सब लोगों को इतना सा बोलिए कि आप अपना हाथ जो है थोड़ा सा बढ़ाएं साइड में आपके बोतल हाती है आत में कप आता है टीवी का रिमोट आता है जो भी आता है हात में या pen pencil जो भी आती है यह एक pencil है जो भी आती है हात में इसको लीजिए इसमें तेल लगाईए और इसको अंदर डाल लीजिए अपने जहां पे भी आपकी शरद्धा है मतलब जिसकी भी जैसी भी शमता हो जो शरद्धा हो उसको जहां पे उसको रखना है वहाँ पर अंदर डाल ले अपने, यह आप बोली उनको, ठीक है, as simple as that, we are the famous CFC and we are so back भाई, मतलब मैं बता नहीं सकता, कितनी जादा मुझे खुशी हो रही है, worst से worst क्या हो जाएगा अभी यहाँ से, conference league में चले जाएगे, कोई बात नहीं, एक time पर ऐसा लग रहा था कि यहा Europa League qualification का सपना देख पा रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, I want to apologize to Moritzio Pochettino, I am sorry, आपने बहुत अच्छा काम किया है, please, last जो match है, season का, उसमें इसी तरीके से motivated रखिये टीम को, इसी तरीके से players को प्रोच सहन देते रही है, इसी तरीके से team को आशवासन देते रही है, कि हम कु कुंकु ने हमने देखा कि किस तरीके से आज आके game बतला, Mudrik को injury हो गई, although red card होने से तला, MTK ठीक है, वंदल उसकी बात मैं नहीं करूँगा, बट, Mudrik को जिस तरीके से हमने replace करके, एंकुंकु लेके आए, फिर जिस तरीके से हमने देखा, गुस्तो की आज performance थी, बहुत ब बड़ी है खिली है टीम, कोई रिव्यू नी करने वाला मैसमाच का, I am so happy as a Chelsea fan, I just hope कि जो बोनमत से last match है, वो हम जीच जाए, thank you so much Manchester United, glory glory man United, let's go, Newcastle United को हरा दिया, 6th है अभी हम टेबल में, एक गेम बचा है, last game हमारा हम पे है, बोनमत के अगेंस्ट, I just hope कि we win that match, and we secure that Europa League spot, और GGMU, बस अभी तकी था, FA कफ वाला मैसमाच चार जाना, पता चला, वो FA कफ वाला मैसमाच जीत गए, और हम 6th रहे गए, तो irrespective of Man United कहाँ फिनिश करती है, वो qualify कर जाएंगी, उरोपा लीग के लिए, लेकिन इसमें एक पेच और है, कि अगर Sheffield United से अपना last match हार जाती है, मतलो, क्या दिन आ गए थे भई, एक टाइम था कि Spurs fans हमको ट्रोल कर रहे थे, all the Spurs पर हमने double मारा है, भई, भई, हम Spurs से उपर फिनिश कर सकते हैं, going into the last game of the season, एक ऐसा season, जहां पर उनको best manager ever मिला in the history of football, उनका best season ever हो रहा था, उनके according, और हमारा worst season ever हो रहा था, and still there is a possibility, last day into the season, कि हमन से उपर फिनिश कर सकते हैं, यह standards है, भई, that is what Chelsea is all about, I know आप बहुत लोगों ने मेरा यह रूप नहीं देखा होगा, कि मैं सा बेंटर कर रहा हूं, या I'm not caring about anything, जो मैं कहरा हूं, बट यह है भई, this is what a football fan, this is what being a football fan is all about, I love my club, I love Chelsea FC, let's go भई, let's go, and I want to apologize to Morizio Po I know, बहुत सारी चीज़ है, behind the scenes चल रही थी, बट ठीक है, हमने एक standard set किया हुआ था, जिसके, according हम finish अगर नहीं करते, तो हमारे लिए वो failure था, लेकिन Morizio Pochettino, आपने हम सब को गलत proof किया है, आपने एक remarkable turnaround किया है, last कुछ matches में जो देखा है, मैंने, specially वो Arsenal की defeat के बाद, जो जो भी result हो, I will accept it gladly, 90% लग रहा है कि हम Europe खेलने वाले next season, बाकी देखते हैं क्या होता है, आपकी कह रहा है, please do let me know in the comment section, I am so buzzing right now, इस match का I know, मैंने कोई insight नहीं दिया है, कोई मैंने review नहीं किया, इसके में लिए मैं एक live stream करता हूँ, कल हम live stream करते हैं boys, all the Chelsea fans in the house, make sure to join in, एक live stream करेंगे, उसमें हम discuss करेंगे, कि क्या हुआ है, a turn around, क्या मुझे लगता है, कि चीज़े गई है सही, Chelsea के लिए, और उसमें अपन डीटेल में बात करते हैं, but I am so happy, I am so glad man, let's go boys, let's go, keep the blue flag flying, up the Chelsea, come on you blues, let's go.